Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Ocean Floor Configuration के बारे में। हेडिंग को समझो, आधी चीजें वैसे ही समझ में आएगी, ठीक है। तो try to understand the heading, ocean floor configuration. अब आपको पता है, मैंने पिछले वीडियो में भी बताया कि पोस्ट ड्रिफ्ट स्टडीज में क्या हुआ। पोस्ट ड्रिफ्ट स्टडीज में आपने जैसे देखा कि कन्वेक्शनल करंट थ्योरीज, अ, निकल के आई, जिससे हमें समझ में आया कि हाँ, कॉन्टिनेंट के ड्रिफ्ट करने के पीछे एक कारण यह भी हो सकता है, एक फोर्स कन्वेक्शनल करंट का भी हो सकता है, ठीक है। ओशियन फ्लोर की मैपिंग करना स्टार्ट की गई। तो हम क्या सोचते थे कि ओशियन फ्लोर बराबर प्लेन होगा एकदम, लेकिन ऐसा नहीं है। ओशियन फ्लोर के अंदर भी बहुत सारे अलग-अलग क्या है देखने को मिले, अलग-अलग फीचर्स देखने को मिले, अलग-अलग रिलीफ फीचर देखने को मिले। तो हम वही इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं कि आखिर ओशियन फ्लोर है कैसा। Ocean Floor Configuration मतलब ओशियन फ्लोर का कॉन्फ़िगरेशन क्या है, ओशियन के अंदर क्या-क्या चीजें मिलेगी, उससे अलग कि शार्क वगैरह तो मिलेगी मिलेगी सर, उसके अलावा फिजियोग्राफिक फीचर क्या है, डिवीजन क्या है, वो हम इस वीडियो में जानने वाले हैं, समझने वाले हैं। समझ में आया? ठीक है। तो देखो, the ocean floor may be segmented into three major divisions based on the depth as well as the forms of relief. ठीक है, तो डेप्थ और फॉर्म्स ऑफ रिलीफ, डेप्थ मतलब क्या है कि ओशन की गहराई के हिसाब से, और उस गहराई के बाद में भी फिर क्या है कि ओशन के अंदर क्या है। जैसे आप देखोगे ओशन के अंदर भी आपको प्लेटू देखने को मिल जाएँगे, ओशन के अंदर भी माउंटेन देखने को मिल जाएँगे। पता है वर्ल्ड का, अ, हाईएस्ट माउंटेन कौन सा है? आप कहेंगे सर हिमालयाज में आप चले जाइए माउंट एवरेस्ट पे, ठीक है, वो हाईएस्ट है। तो वो वर्ल्ड का हाईएस्ट ऑन कॉन्टिनेंट है, ठीक है, एक पीक समुद्र के अंदर भी है। समझ रहे हो कहानी में क्या कहना चाह रहा हूं? जैसे ये क्या है, कॉन्टिनेंट हो गया, ये ओशियन हो गया। अब मान लो हिमालयाज अगर इतने हैं, ठीक है, हिमालयाज में जैसे माउंट एवरेस्ट जो है, माउंट एवरेस्ट की हाइट ये है, तो अगर आप कोई माउंट एवरेस्ट से भी ऊँचा है लेकिन वो क्या है, ओशियन के अंदर है, तो वो आपको ओशियन सरफेस से तो हिमालय से छोटा दिखेगा, लेकिन अगर आप इन टोटल लेंथ नापोगे तो एक पीक ऐसा भी है जो ओशियन के अंदर है और हिमालय से भी ऊँचा है। उस पीक का नाम आप मुझे बताओगे, इसलिए नाम नहीं बता रहा हूँ मैं, कमेंट सेक्शन में एक और होमवर्क दूँगा अभी मैं, ठीक है। तो कौन सा पीक है बताना मुझे, ठीक, हिमालय से भी ऊँचा, क्लियर हुआ? तो मतलब माउंट एवरेस्ट से भी ऊँचा। अब आगे अगर हम देखें तो दी ओशियन फ्लोर में भी segmented into three major divisions based on the depth as well as forms of relief. तो उसके अंदर माउंटेन भी है, उसके अंदर प्लेटू भी है, उसके अंदर आप जैसे देखोगे तो ट्रेंचेस भी है, ट्रेंच भी है। मरियाना ट्रेंच इतनी है कि हिमालयाज में से जैसे माउंट एवरेस्ट को ले जाके आप डुबा दो उसमें तो पूरी माउंट एवरेस्ट को डुबा लेगी मरियाना ट्रेंच अपने अंदर, ठीक, इतनी गहरी गहरी ट्रेंचेस भी हैं, गड्ढे भी है, खाई भी है। तो उस हिसाब से ओशियन की जो फ्लोर है वो बड़ी इंटरेस्टिंग है, उसे जानना चाहिए, उसका कॉन्फ़िगरेशन पढ़ना चाहिए। तो हम देखते हैं एनसीईआरटी क्या बताती है कि ओशियन फ्लोर को आप continental margins, deep sea basin और मिड ओशियानिक रिजेस में क्लासिफाई कर सकते हो। कॉन्टिनेंटल मार्जिन्स मतलब क्या है कि जो कॉन्टिनेंट और ओशियन के बीच का ये एरिया रहता है, ये कॉन्टिनेंटल मार्जिन्स आ जाएगा। डीप सी बेसिन में क्या जाता है? डीप सी बेसिन में मतलब आप, अ, कॉन्टिनेंट से दूर आ गए हो, समुद्र के बीच में जो डीप सी बेसिन है, समुद्र का बेसिन जो है ना, ओशियंस का जो बेसिन रहता है जो बहुत गहराई में है, अबाइसल प्लेन के बारे में पढ़ेंगे हम इसमें। तो डीप सी बेसिन होता है एक, ठीक है। और तीसरी इंपॉर्टेंट फीचर जो आपको देखने को मिलती है ओशियन के कॉन्फ़िगरेशन में, वो थी मिड ओशियानिक रिजेस, ठीक है, मिड ओशियन रिजेस। तो मिड ओशियन रिजेस मतलब क्या है कि ओशियन के बीच में, मिड में आपको रिज देखने को मिलेगी। रिज मतलब माउंटेन लाइक स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा। तो ये मोटा माटी कॉन्फ़िगरेशन है किस चीज का, ओशियन का, ठीक है। तो Ocean Floor Configuration में हम इन तीनों चीजों को क्या करेंगे, पढ़ेंगे, जानेंगे, समझेंगे। यहां तक समझ में आया आपको, ठीक है। अब इन तीनों चीजों को इन डिटेल पढ़ते हैं। चलो कॉन्टिनेंटल मार्जिन्स की बात करते हैं। कॉन्टिनेंटल मार्जिन होता क्या है, तो the transition between continental shores and deep sea basin, ठीक है। अगर ये लाइन में ही देखोगे ना, तो जैसे यहां कॉन्टिनेंट है, कॉन्टिनेंट से ये ओशियन चालू हो गया, तो ये ओशियन अंदर आओगे तो ये ओशियन अंदर ऐसा हो जाएगा, ठीक है, डीप में। लेकिन जो ट्रांजिशन है कॉन्टिनेंट और डीप सी ओशियन, मतलब इधर आगे क्या मिलेगा, डीप सी ओशियन, तो डीप सी ओशियन और कॉन्टिनेंट्स के बीच का जो ट्रांजिशन है ये कॉन्टिनेंटल मार्जिन कहलाती है। समझ में आया? एक एक शब्द को समझते चलना, ये कॉन्टिनेंटल मार्जिन कहलाती है। तो ये हमारी कॉन्टिनेंटल मार्जिन हो गई। अब कॉन्टिनेंटल मार्जिन में भी आपको बहुत सारी चीजें देखने को मिलेगी। जैसे क्या है, कॉन्टिनेंटल मार्जिन में क्या देखने को मिलेगा, तो कॉन्टिनेंटल मार्जिन में दे इंक्लूड कॉन्टिनेंटल शेल्फ, ठीक। तो अब देखो ये कॉन्टिनेंट है, यहां आप खड़े हो, ठीक है, ये आप खड़े हो, बाल है आपके, चलो सिर पे बाल लगा देते। तो ये कॉन्टिनेंट है। अब कॉन्टिनेंट से जैसे ही आप देखोगे कि ओशियन जहां चालू होता है, ठीक है, जो बीच वाला पार्ट रहता है जहां पे लोग क्या है जोश जोश में चले भी जाते हैं अंदर थोड़ा आगे तक, फिर वेव्स आती पटक देती है उठा के, ठीक है। तो वो जो एरिया रहता है वो कॉन्टिनेंटल शेल्फ वाला एरिया रहता है, ठीक है, कॉन्टिनेंटल शेल्फ वाला एरिया रहता है, शैलो वाटर रहता है, मछलियां वगैरह आ जाती है यहाँ पे, ठीक है। तो वो कॉन्टिनेंटल शेल्फ वाला एरिया रहता है। यहाँ पे आपको डिपॉजिट्स भी देखने को मिल जाएंगे सेडिमेंट्स के, उतने नहीं जितने अबाइसल प्लेन में भी, अब बताऊंगा आगे में, ठीक है। तो ये कॉन्टिनेंटल शेल्फ वाला एरिया हो गया, जो जहां पे क्या है, बीच वगैरह जो पूरा एरिया हो जाता है ना, जिसकी गहराई कम नहीं होती, ऐसे समझ लो, तो जिसकी गहराई कम होती है, सॉरी, जिसकी गहराई कम होती है, कॉन्टिनेंटल शेल्फ वाला एरिया हो गया। आगे बढ़ोगे आपको कॉन्टिनेंटल स्लोप मिलेगा, ठीक है। तो ये हम कॉन्टिनेंटल मार्जिन की बात कर रहे हैं कि डीप सी बेसिन इधर आगे रहेगा, डीप सी बेसिन और कॉन्टिनेंट के बीच का जो एरिया है उसमें क्या-क्या देखने को मिलता है, तो उसमें आपको कॉन्टिनेंटल शेल्फ देखने को मिलेगी, कॉन्टिनेंटल स्लोप देखने को मिलेगा। स्लोप नाम से समझ में आ गया कि जहां से आप क्या कर गए कि गहराई धीरे-धीरे बढ़ना चालू हो जाती है, कॉन्टिनेंटल स्लोप होता है, ठीक है, ये कॉन्टिनेंटल स्लोप हो जाता है। फिर कॉन्टिनेंटल राइस आता है। अब कॉन्टिनेंटल राइस, राइस मतलब क्या, उठना। तो वो स्लोप के बाद में जब एक समय पे क्या होता है, ओशियन बेड जो है, फ्लोर जो है वो उठने लगता है थोड़ा, ठीक है, कॉन्टिनेंट से जुड़ी हुई जो हिस्सा रहता है तो वो क्या कहलाता है, कॉन्टिनेंटल राइस कहलाता है। ये कॉन्टिनेंटल राइस आ गया यहाँ पे, ठीक है। तो कनेक्ट कर पा रहे हो ना कि शेल्फ रहेगी, एक जो शैलो वाटर रहेगा, ठीक है, डीप वाटर्स नहीं रहेंगे। फिर आपको एक स्लोप मिलेगा तो कॉन्टिनेंटल स्लोप कहलाएगा। फिर एक कॉन्टिनेंटल राइस देखने को मिलेगा। ये हम कॉन्टिनेंटल मार्जिन में पढ़ रहे हैं ओशियन कॉन्फ़िगरेशन में। फिर आप जैसे आगे बढ़ोगे और तो आपको ट्रेंचेस भी देखने को मिलेगी, ठीक, जो कॉन्टिनेंट, कॉन्टिनेंट मार्जिन से ही जुड़ी हुई रहती है, मतलब ओशियन की डीप बेसिन में और कॉन्टिनेंट के बीच में आपको ट्रेंचेस भी देखने को मिलेगी, ठीक है। तो डीप ओशियानिक ट्रेंचेस, ट्रेंचेस क्यों देखने को मिलेगी, यहां पिछले वीडियो में बताया था ना मैंने, क्योंकि अगर मान लो कि ये ओशियानिक प्लेट है, ये मतलब ये कॉन्टिनेंटल प्लेट है, ये ओशियानिक प्लेट है, तो अब क्या हो रहा है कि ओशियानिक प्लेट और कॉन्टिनेंट प्लेट अगर डाइवर्ज हो गई, दूर हो गई एक दूसरे से, तो अब ये प्लेट इधर चले गई, ठीक है, ये वाली प्लेट इधर चले गई, ये वाली प्लेट इधर आ गई, डाइवर्ज हो गई, तो बीच में ट्रेंच बनना स्वाभाविक है, ठीक है। तो इस तरह से आपको कॉन्टिनेंटल मार्जिन पे ये सारे फीचर्स, ये सारे रिलीफ फीचर्स देखने को मिलेंगे। याद हो गया, रिकॉल करें तो आप कॉन्टिनेंटल मार्जिन एक कॉन्फ़िगरेशन का पार्ट है। कॉन्टिनेंटल मार्जिन में आपको कॉन्टिनेंटल शेल्फ देखने को मिलेगी, आपको कॉन्टिनेंटल स्लोप देखने को मिलेंगे, कॉन्टिनेंटल राइज देखने को मिलेगा और डीप ओशियानिक ट्रेंचेस देखने को मिलेगी। क्लियर हुआ ये? चलो आगे बढ़ते हैं। अब अब क्या देखो, कॉन्टिनेंटल मार्जिन के बाद में डीप सी बेसिन देखने को मिलेगा। तो डीप सी बेसिन कहां मिलेगा? दिखती बात है कि आप कॉन्टिनेंटल मार्जिन से और अंदर जाओगे। ये कॉन्टिनेंटल मार्जिन थी आपकी, continental rise, continental slope, continental shelf, ये सब कुछ, ठीक है। यहां पे मान लो ट्रेंच भी एक, ठीक। अब जब आप इससे और आगे जाओगे, ठीक है, समुद्र में और आगे जाओगे, गहराई तो बढ़ गई है ना। डीप सी बेसिन मतलब जहां पे गहराई बहुत ज्यादा होगी वो डीप सी बेसिन होता है। अब डीप सी बेसिन को क्या कहा जाता है? अबाइसल प्लेन कहा जाता है। अबाइसल प्लेन्स देखने को मिलेगा। अबाइसल प्लेन्स का मतलब ही होता है कि डीप जो है, ठीक है, वो प्लेन्स जो बहुत ज्यादा डीप में होते हैं। तो अब यहां पे डीप में आने के बाद में प्लेन एरिया है, ठीक है, लेकिन वो बहुत गहराई में रहते हैं, तो ये अबाइसल प्लेन हो गया। क्लियर हुआ? तो extensive plains that lies between continental margins and mid oceanic ridges. अब क्या है, तो एक चीज और समझ लो, अब जैसे इधर और आगे जाओगे तो यहां पे आपको ऐसे माउंटेन मिलेंगे, उन्हें हम ओशियानिक रिजेस कहते हैं, मिड ओशियानिक रिजेस, जो आपको बताऊंगा आगे, ठीक है। तो मिड ओशियानिक रिजेस और ये आपका पूरा कॉन्टिनेंटल मार्जिन और ये मिड ओशियानिक रिजेस, इनके बीच का जो एरिया रहता है, इनके बीच का एरिया को क्या कहेंगे? अबाइसल प्लेन कहेंगे, ठीक है। तो इनके बीच में ये, ये है, ये अबाइसल प्लेन कहलाता है। समझ में आया ना? अब अबाइसल प्लेन को देखो, the area where the continental sediments that move beyond the margins get deposited. अब क्या होता है, देखो मार्जिन, या आप क्या समझोगे यहां से कि यहां रिवर है, मान लो ये कॉन्टिनेंट भी है, ठीक है, ये आप खड़े हो, ठीक है, आपके पास से रिवर निकल के जा रही है। अब ये रिवर जाएगी, रिवर अपने डिपॉजिट, अ, सारे सेडिमेंट्स लेके जाएगी, कुछ सेडिमेंट्स उसने कहां डिपॉजिट कर दिए, चलो कॉन्टिनेंटल शेल्फ पे। अब स्लोप पे सेडिमेंट्स डिपॉजिट नहीं होंगे क्योंकि स्लोप पे से फिसल जाएंगे ना, फिसल के नीचे आ गए, कॉन्टिनेंटल राइज से भी नीचे फिसल के आ गए, तो वो सारे सेडिमेंट्स आखिरकार डिपॉजिट कहां होंगे, वो सारे सेडिमेंट्स आखिरकार डिपॉजिट होते हैं अबाइसल प्लेन में। आया समझ में? वही चीज यहां पे बताई गई है कि अबाइसल प्लेन जो एरिया होता है, जो डीप सी ओशियन रहता है, वहां पे सेडिमेंट्स बहुत ज्यादा मिलते हैं आपको। पेट्रोलियम वगैरह भी अगर एक्सप्लोर करने जाओगे ना, तो देखो पेट्रोलियम कॉन्टिनेंटल शेल्फ पे भी एक्सप्लोर किया जाता है, उसी के साथ साथ में अबाइसल प्लेन्स में भी एक्सप्लोर किया जाता है, ठीक है। यहां पे मिनरल्स भी मिल जाते हैं, मैंगनीज नोड्यूल्स वगैरह ये सब कुछ मिल जाता है। क्लियर? तो वो चीज ध्यान रखना, the area where the continental sediments that move beyond the margins get deposited. तो जो सेडिमेंट्स मार्जिन से दूर आ गए ना, वो कहां पे जाके डिपॉजिट होंगे? प्लेन एरिया पे, ओशियन फ्लोर में, अबाइसल प्लेन में सारे सेडिमेंट्स यहां पे इस बेस में डिपॉजिट हो जाते हैं।
समझ में आया ये? ठीक है, तो दूसरा कॉन्फ़िगरेशन हमने क्या देख लिया, डीप सी ओशन में अबाइसल प्लेन्स को देख लिया। चलो घर जाओ अभी, ये अबाइसल प्लेन भी हमने देख लिया। ठीक है, अब अबाइसल प्लेन के और आगे जाओगे तो क्या है, मैंने आपको बताया अबाइसल प्लेन किसके बीच में है, कॉन्टिनेंटल मार्जिन और मिड ओशियानिक रिजेस के बीच में है। तो अबाइसल प्लेन के आगे आपको मिड ओशियानिक रिजेस मिलेगी। अब आ जाओ मिड ओशियानिक रिजेस क्या है देखो समझो। ठीक है, तो अब देखो थोड़ा विजुअलाइज करना, हाँ, कि आप ये कॉन्टिनेंट, ये ट्रेंच वगैरह सब पार करके कॉन्टिनेंट से दूर आ गए, ये अबाइसल प्लेन भी आपका निकल गया। ठीक है, इधर वाला दूसरा कॉन्टिनेंट है। अब जैसे मान लो दो कॉन्टिनेंट होते हैं, कौन कौन से दो कॉन्टिनेंट होते हैं, ये एक हो गया आपका, अ, साउथ अमेरिका और यहाँ पे आपका हो गया अफ्रीका। ठीक, तो अब यहां से अब जैसे कोई चालू करेगा इंसान तो कॉन्टिनेंटल शेल्फ वगैरह अबाइसल प्लेन, ठीक है, यहां से चालू करोगे तो कॉन्टिनेंटल शेल्फ अबाइसल प्लेन। अब यहां बीच में जो है ये मिड ओशियानिक रिज, ठीक है, तो यहां बीच में मिड ओशियानिक रिज बनेगी। ठीक है, ये बीच वाला जो रीजन रहेगा ये मिड ओशियानिक रिज बनाएगा। आया ना समझ में? थोड़ा साफ सुथरा कर देते हैं, देखो, अ, गंदा लग रहा है वो, क्लियर। तो ये साउथ अमेरिका हो गया आपका, ठीक है, ये हो गया आपका अफ्रीका, क्लियर। अब क्या हो रहा है, आप जैसे देखोगे तो यहां से पूरा कॉन्टिनेंटल शेल्फ वगैरह सब कुछ, तो यहां बीच में मिड ओशियानिक रिज, इधर से भी देखोगे तो ये कॉन्टिनेंटल शेल्फ अबाइसल प्लेन हो गया और ये बीच में मिड ओशियानिक रिजेस। ठीक, तो मिड ओशियानिक रिजेस आखिर है क्या चीज समझते हैं। तो एक interconnected chain of mountain system within the ocean, तो ओशियन के अंदर एक माउंटेन की चेन, ये देखने को मिल रहा है माउंटेन जैसा। अब आप बोलोगे ओशियन के अंदर माउंटेन कहां से आ गया सर, ठीक है, तो वो मैं आपको समझाता हूं पूरी कहानी इसकी, एबीसीडी सब कुछ समझाऊंगा, अच्छे से समझना। तो क्या होता है ना, अब जैसे आपने ये मान के चला कि सब कुछ प्लेट्स पे बेस्ड है, ठीक है, वो लिथोस्फेरिक प्लेट्स हैं, लिथोस्फेरिक प्लेट्स हैं, टेक्टोनिक प्लेट, वो क्या कर रही है, फ्लोट कर रही है, उनमें मार्जिन्स होती है। तो अब जैसे मैंने आपको बता दिया कि हाँ, अगर दो प्लेट्स एक दूसरे से डाइवर्ज होगी तो वो तो ट्रेंच बना देगी, कॉन्टिनेंट और, अ, ओशियन जो है अबाइसल प्लेन जो होते हैं उनके बीच में आपको ट्रेंच देखने को मिल जाएगी क्योंकि डाइवर्ज कर गई प्लेट। अब ये इधर खिसकी है, इधर से भी मान लो यहाँ पे भी एक ट्रेंच है, इधर से भी प्लेट खिसकी है, तो बीच में प्लेट्स टकराएंगे आपस में, ठीक है, या फिर मान लो बीच की प्लेट से अगर एक दूसरे से क्या हो जाती है, डाइवर्ज हो जाती है, ठीक है, दोनों केसेस है, प्लेट्स कन्वर्ज भी हो सकती है, डाइवर्ज भी हो सकती है। तो बीच वाला जो एरिया है तो वो क्या करेगा, या तो अपलिफ्टमेंट को फेस करेगा या फिर क्या करेगा, डाइवर्जेंस को फेस करेगा। अब मान लो डाइवर्ज भी हो रही है तो भी क्या होगा, यहां पे वॉल्केनिक एक्टिविटीज होगी, ठीक है। वॉल्केनिक एक्टिविटीज कैसे होगी वो समझो। अब जैसे ये एरिया है, यहां पे क्या हो रहा है, यहां पे प्लेट्स डाइवर्ज हो गई, तो डाइवर्ज होने के बाद क्या होगा, डाइवर्ज होने के बाद में यहां जो नीचे पूरा मैग्मा है ना, वो मैग्मा कहां आएगा, ऊपर आ जाएगा इस तरह से। अब मैग्मा आया है तो वो अपनी जगह बनाएगा, वो मैग्मा ये आ गया, उसके ऊपर और मैग्मा की एक लेयर चढ़ गई, और एक मैग्मा की लेयर चढ़ गई, और एक मैग्मा की लेयर चढ़ गई, तो इस तरह से क्या हो रहा है ये, ठीक है, माउंटेन लाइक स्ट्रक्चर बन रहा है। देखो आप क्या देखोगे कि एक माउंटेन ये है, एक माउंटेन ये है, बीच में ट्रेंच रहेगा, ठीक है, बीच में ट्रेंच रहेगा। तो माउंटेन्स क्यों बन रहे हैं, क्योंकि यहां नीचे से आपको जोन ऑफ क्या मिल रहा है, डाइवर्जेंस है ना, ये जोन ऑफ डाइवर्जेंस है। प्लेट्स अगर डाइवर्ज कर गई है तो डाइवर्ज करने पे क्या हो रहा है कि यहां से जो लावा वगैरह है नीचे से वो ऊपर उठ के आएगा और इस तरह के माउंटेन लाइक स्ट्रक्चर बनाएगा, वो मिड ओशियानिक रिजेस कहलाती है। समझ में आया? वही चीज आपको यहां देखने को मिलती है अटलांटिक ओशियन में, ठीक है। जैसे मैंने कहा, कहा है कि interconnected chain of mountain system within the ocean.
इसे वर्ल्ड मैप पे देखो जरा, ठीक। तो ये पूरे अटलांटिक ओशियन में सबसे बड़ी माउंटेन रेंज जो है ना वो अटलांटिक ओशियन में आपको देखने को मिलेगी। ये पूरे अटलांटिक ओशियन में एक मिड ओशियानिक रिज है, मिड अटलांटिक रिज, क्लियर। अब अगर आप जैसे एक सवाल, चलो मैं और देता हूं, ठीक है, कॉम्पिटिटिव वाले अच्छे से सुनना। आपसे अगर सवाल ऐसा पूछ लिया जाता है कि longest mountain chain in the world, तो आप longest mountain chain in the world कहां लिखोगे? आप बोलोगे सर साउथ अमेरिका में है वो, ये यहां से यहां तक जो एक माउंटेन चेन चलती है, क्या नाम है उसका मुझे बताना है कमेंट सेक्शन में, ठीक है। तो ये लॉन्गेस्ट माउंटेन चेन तो आपको साउथ अमेरिका में हो गई। अगर आप क्वेश्चन पूछ लिया थोड़ा सा ट्विस्ट करके, ठीक है, longest mountain chain in the on the surface of earth, ठीक है, on the surface of earth इस तरह से पूछ लिया है, तो अब आप क्या लिखोगे? क्योंकि ओशियन भी तो अर्थ सरफेस ही है, और अगर ऑप्शन में आ गया मिड अटलांटिक रिज, ठीक है, तो ध्यान रखना मिड अटलांटिक रिज कितनी लंबी है, ऊपर नॉर्थ पोल से नीचे साउथ पोल तक चल रही है लगभग लगभग वो, क्लियर। तो उस सेंस में क्वेश्चन का वो समझना कि क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है आखिर, ठीक है। तो ओशियन के अंदर ये जो मिड ओशियानिक रिज होती है बहुत लॉन्गेस्ट माउंटेन चेन्स की कैटेगरी में आती है, ठीक है। ये जो यहाँ पे माउंटेन चेन है साउथ अमेरिका में, जिसका नाम आपको बताना है कमेंट सेक्शन में, ए से है, ठीक है। तो ये उससे भी लंबी माउंटेन चेन आपको देखने को मिलेगी, मिड अटलांटिक रिज हो गई, ठीक है। फिर जैसे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे इंडियन रिज हो गई है, ठीक, पैसिफिक अंटार्कटिक रिज हो गई, तो ये अलग अलग चिली रिज हो गई, तो ऐसी बहुत सारी रिज आपको देखने को मिल जाएगी। अब रिज बनती कैसे है, तो मैंने आपको ये बता दिया कि जब ये प्लेट्स डाइवर्ज कर जाएगी तो नीचे वॉल्केनिक इरप्शन सारी चीजें होगा, ठीक है। It is the longest mountain chain on the surface of earth through submerged under the oceanic water. तो सबमर्ज्ड है ओशियानिक वाटर के अंदर, मैं वही कह रहा हूं कि ओशियन जो है अंदर, अगर आप Ocean Floor को पढ़ोगे उसके कॉन्फ़िगरेशन को, तो उसमें बहुत सारी चीजें हैं। और अभी आगे आपका एक चैप्टर 13 है, उसमें आपको ओशियन के बारे में और जानने को मिलेगा, ठीक है। ये तो क्या है ट्रेलर एक तरह से, क्लियर, तो आपको और जानने को मिलेगा। अब मिड ओशियानिक रिज जो है तो it is characterized by central rift system at the crust, a fraction, fractionated plateau and flank zone all along its length. तो अब इसमें अगर आप जैसे देखो तो इसमें आपको बहुत सारी चीजें देखने को मिल जाएगी। क्रस्ट मतलब क्या है कि जो ऊपर का जो पार्ट है क्रस्ट देखने को मिलेगा इस तरह से माउंटेन टॉप्स टाइप के, ठीक है। प्लेटू देखने को मिल जाएंगे। प्लेटू देखने के साथ साथ में flank zone along its length मतलब क्या है कि जब जो लेंथ है पूरी, ठीक है, तो अलग अलग जोन आपको देखने को मिलेंगे, कहीं उतार है कहीं चढ़ाव है इस तरह से, क्लियर। तो वो बहुत सारे फिजिकल फीचर्स आपको, physical features mid oceanic ridges में भी देखने को मिल जाएंगे। The rift system at the crust is the zone of intense volcanic activity, ठीक है। और ये जो रिफ्ट सिस्टम रहता है ना यहाँ पे, जहां से कह सकते हैं कि प्लेट्स डाइवर्ज हो रही है, तो उस रिफ्ट सिस्टम में इंटेंस वॉल्केनिक एक्टिविटीज होती है और वो यहीं से मैग्मा आगे बढ़ता रहता है, तो आगे इस तरह से सॉइल फॉर्मेशन होता रहता है, ठीक है। और यहां पे हाइट सबसे ज्यादा रहती है, ये रिज वाला पार्ट हो जाता है। क्लियर हुआ? तो trenches, continental shelf, continental rise, abyssal plain, ठीक है, रिजेस, वो सारी चीजें मैंने आपको समझाई जो सब मिलके क्या बनाती है, जो सब मिलके ओशियानिक फ्लोर को कॉन्फ़िगरेट करती है, ठीक है। Ocean Floor Configuration में हमने तीन ब्रॉड हेडिंग्स के अंदर और भी बहुत सारे सब हेड्स देख लिए। तो कॉन्टिनेंटल मार्जिन में continental shelf, slope, rise, deep oceanic trenches, ये सब कुछ, अबाइसल प्लेन्स आ गए। मिड ओशियानिक रिज में आपने मिड ओशियानिक रिज को समझ लिया कि आखिर क्या चीज है, समझ में आया? So this was all about ocean floor configuration, ठीक है। अब देखो एक चीज आपको समझ में आ गई क्या कि ये जो एरियाज है ये बाउंड्रीज हैं पूरी, ठीक है। मिड ओशियानिक रिज हो गई, कॉन्टिनेंटल प्लेट्स जो है तो प्लेट्स की बॉर्डर जो रहती है वो बाउंड्रीज रहती है। तो अब इस हिसाब से क्या है कि बाउंड्रीज पे आपने पिछले चैप्टर में भी पढ़ा है, बाउंड्रीज वल्नरेबल रहती है, यहां पे अर्थक्वेक और वॉल्केनिक एक्टिविटी होती रहती है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम वही देखते हैं कि अर्थक्वेक और वॉल्केनिक एक्टिविटीज किस तरह से डिस्ट्रीब्यूटेड है, वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताने वाला हूं। देखो कहानी की तरह सब चीजें कनेक्टेड है ना, समझ पा रहे हो आप। आपने थ्योरीज पढ़ी, ठीक है, थ्योरीज के बाद में आपने कॉन्फ़िगरेशन समझ लिया, अब वो कॉन्फ़िगरेशन में समझ में आया कि हाँ बॉर्डर्स है, बाउंड्रीज है, बॉर्डर्स बाउंड्रीज वल्नरेबल होती है। तो बॉर्डर्स बाउंड्रीज अगर वल्नरेबल है तो वो वहां पे कैसी वल्नरेबिलिटी है, अर्थक्वेक वॉल्केनो की क्या कहानी है, वो आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में बताने वाला हूं, समझाने वाला हूं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Magnet Brains पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक इसी तरह से सभी सब्जेक्ट, चैप्टर्स, टॉपिक, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमेटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.